Hello and welcome to Bull Invest. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप groww app पर options trading कैसे कर सकते हो। live example दे के भी मैं बताऊंगा और जितना हो सके सिंपल वे में समझाने की कोशिश करूंगा। एंड बिलीव मी, इस वीडियो के बाद आपको options trading में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, चाहे आप groww app पर options trading करो या फिर किसी और ऐप पर। लेकिन आज मैं आपको groww app पर करके दिखाने वाला हूँ। बस आपको क्या करना है, वीडियो को एंड तक देखना है एंड अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना है एंड सब्सक्राइब करना है, क्योंकि इस चैनल पर आपको Sharemarket से रिलेटेड बहुत सारे यूज़फुल वीडियोस मिलेंगे एंड प्लेलिस्ट भी मिलेंगे, जैसे basics of Sharemarket, live trading analysis, pre market update, बहुत सारे यूज़फुल प्लेलिस्ट है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम अपने मेन टॉपिक की ओर आते हैं। तो जैसे ही आप groww app को ओपन करोगे, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आता है। यहाँ पर आपको निफ्टी 50 एंड सेंसेक्स दो इंडाइसेस देखने को मिल रहे हैं। ये आपको करंट बताता है कि निफ्टी 50 अभी कहाँ पर ट्रेड कर रहा है एंड सेंसेक्स अभी कहाँ पर ट्रेड कर रहा है। नीचे आपको टॉप गेनर्स दिख जाएंगे, यानी आज के दिन में वैसे शेयर्स जो आज के दिन में सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। उसके नीचे आपको फ्यूचर्स एंड ऑप्शन दिखने को मिल रहा है, आईपीओ भी है। तो देखो, अगर आप किसी पार्टिकुलर स्टॉक में ट्रेडिंग करते हो तो उसे हम intraday trading कहते हैं, लेकिन अगर आपको इंडाइसेस में करना है जैसे निफ्टी 50 या बैंक निफ्टी, तो उसे फ्यूचर्स एंड ऑप्शन में ट्रेड करना कहते हैं। तो अभी हम options trading देखेंगे। आपको सिंपली क्या करना है, एफ एंड ओ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो, आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन फिर से आते हैं, bank Nifty and Nifty 50। आप चाहो तो निफ्टी 50 में भी ट्रेड कर सकते हो, बैंक निफ्टी में भी ट्रेड कर सकते हो। सो आज हम देखेंगे कि आप निफ्टी 50 में कैसे ट्रेडिंग करोगे। Bank Nifty and Nifty 50 में ट्रेडिंग करना सिमिलर है, तो आप इसे अच्छे से देख लो। ये जो इंटरफेस आपके सामने अभी खुल के आया है, इसे ऑप्शन चेन कहते हैं। बिगनर को ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग लगता है, बट ये उतना ज़्यादा कंफ्यूजिंग है नहीं। आपको बस क्या करना है, ध्यान से समझना है। देखो, ये आपको अभी स्पॉट दिख रहा है, स्पॉट स्ट्राइक प्राइस, यानी निफ्टी अभी कहाँ पर ट्रेड कर रहा है। निफ्टी अभी 16,926 पर ट्रेड कर रहा है। अगर अब आपको यहाँ से लग रहा है मार्केट ऊपर जाएगा, यानी 16,950 की ओर जाएगा, तो आप कॉल बाई करोगे। एंड अगर आपको लगता है मार्केट अब यहाँ से नीचे जाएगा तो आप पुट बाई करोगे। मैं आपको ग्राफ में अच्छे से समझाता हूँ। ये है निफ्टी 50 का ग्राफ। अगर आप इसे देखोगे तो नौ बजकर चालीस मिनट पर देखो निफ्टी 50 था 16,876 पर। उसके बाद निफ्टी 50 का ग्राफ ऊपर गया है। अब निफ्टी 50 का ग्राफ ऊपर गया है तो कॉल के प्राइसेस इंक्रीज़ हुए होंगे एंड पुट के प्राइसेस डिक्रीज़ हुए होंगे, क्योंकि जब मार्केट ऊपर जाता है तो हम कॉल बाई करते हैं क्योंकि कॉल के प्राइसेस बढ़ते हैं, एंड जब मार्केट नीचे जाता है तो हम पुट बाई करते हैं क्योंकि पुट के प्राइसेस बढ़ते हैं। तो अब मैं आपको वापस से ऑप्शन चेन की ओर लेके जा रहा हूँ, वहाँ पर आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो क्या है, अभी स्पॉट स्ट्राइक प्राइस निफ्टी 50 की क्या है, 16,937। अब आपको यहाँ से लग रहा है कि मार्केट ऊपर की ओर जाएगा 16,950, 17,000 की ओर, तो आप सिंपली लेफ्ट साइड में जो कॉल के प्राइसेस हैं आप वो खरीद सकते हो। एंड अगर अब आपको लगेगा मार्केट नीचे जा रहा है, यानी 16,900, 16,850 की ओर, तो आप पुट बाई करोगे जो कि राइट साइड में है।
देखो अब ये है सोलह हज़ार नौ सौ का पुट, इसके ग्राफ को हम देखते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे इसका ग्राफ ओपन हो जाता है। ये है निफ्टी ट्वेंटी फोर्थ फरवरी एक्सपायरी डे सोलह हज़ार नौ सौ पुट का ग्राफ। देखो नौ चालीस के बाद ये इसके प्राइसेस डिक्रीज़ हुए हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसके प्राइसेस डिक्रीज़ होंगे क्योंकि वहाँ पर निफ्टी फिफ्टी ऊपर जा रहा था। अगर निफ्टी फिफ्टी ऊपर जा रहा है, मार्केट ऊपर जा रहा है, तो पुट के प्राइसेस तो डिक्रीज़ होंगे ही। अब मैं आपको कॉल का दिखा देता हूँ, उसके प्राइसेस इंक्रीज़ हुए होंगे। जैसे ये आप देखो निफ्टी सोलह हज़ार नौ सौ पचास का कॉल है, इसके प्राइसेस देखो इंक्रीज़ हुए हैं। नौ चालीस में एक सौ सत्ताईस था एंड अभी के टाइम में भी बहुत ज़्यादा है। इसकी हाई थी 157 एंड अभी भी 150 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। क्योंकि निफ्टी फिफ्टी ऊपर गया तो कॉल के प्राइसेस ऑब्वियस है कि इंक्रीज़ होंगे ही। सो देखो आप अभी जो स्पॉट स्ट्राइक प्राइस है निफ्टी फिफ्टी की, स्पॉट स्ट्राइक प्राइस से जितने भी पास के प्रीमियम लोगे उतना ज़्यादा आपको महंगा पड़ेगा। जितना दूर का आप स्ट्राइक प्राइस चूज़ करोगे उतना सस्ता आपको प्रीमियम पड़ेगा, जैसा कि आप देख सकते हो। तो मैं अभी आपको एग्जांपल दे के बताता हूँ। मुझे लग रहा है मार्केट अब यहाँ से ऊपर जाएगा क्योंकि काफ़ी निगेटिव मूवमेंट ये दिखा चुका है। तो मैं यहाँ सत्रह हज़ार पचास का कॉल चूज़ कर रहा हूँ। अब इसकी प्राइस आप देख लो हंड्रेड एंड फोर रुपीज़ के आसपास है अभी। एंड ये देखो ग्राफ भी इंक्रीज़ हो रहा है धीरे धीरे। तो जैसे ही आप बाय पर क्लिक करोगे आपके सामने ये ऑप्शन आता है फिफ्टी के मल्टीपल में आप कितने भी लॉट बाई कर सकते हो। एक लॉट में फिफ्टी क्वांटिटी आता है। एंड आप चाहो तो प्राइस आप मार्केट प्राइस पर भी खरीद सकते हो, ऊपर आपको मार्केट प्राइस दिख रहा होगा। एंड अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे किसी स्पेसिफिक प्राइस पर ख़रीदना है तो आप लिमिट लगाकर भी यहाँ पर टाइप कर सकते हो। बट क्योंकि मैं एग्जांपल में बता रहा हूँ तो मैं मार्केट प्राइस पर बाई कर लेता हूँ। डन। तो यहाँ पर बाय ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है। तो डैशबोर्ड पर आपको ये शो होगा। अब डैशबोर्ड में आप यहाँ क्लियरली देख सकते हो एवरेज प्राइस जो मुझे पड़ी है हंड्रेड एंड फाइव रुपीज़ पड़ी है और अभी जो मार्केट प्राइस है वो हंड्रेड एंड टू रुपीज़ है, तो मुझे लॉस हो रहा है। अब जैसे ही अगर मैं ग्राफ को देखना चाहूँ तो आप इस पर क्लिक करके ग्राफ भी देख सकते हो कि इसकी प्राइस इंक्रीज़ हो रही है या डिक्रीज़ हो रही है। फ़िलहाल तो अभी डिक्रीज़ हो रही है, बट आप चाहो तो निफ्टी फिफ्टी का भी ग्राफ देख सकते हो या आपने जिस पार्टिकुलर प्रीमियम को बाई किया है आप उसके भी ग्राफ को देख सकते हो। तो अभी मैं निफ्टी फिफ्टी के ग्राफ को देख रहा हूँ। जैसे ही देखो यहाँ पर ये ग्राफ ऊपर जा रहा है। अगर निफ्टी फिफ्टी का ग्राफ ऊपर जाएगा तो जैसा कि मैंने बताया था कॉल के प्राइसेस इंक्रीज़ होंगे एंड पुट के प्राइसेस डिक्रीज़ होंगे। तो अगर यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी ऊपर जाता है तो मुझे वहाँ पर प्रॉफिट होगा। तो अब हम वापस से जाते हैं अपने डैशबोर्ड पर। डैशबोर्ड पर आपको अपनी प्रॉफिट एंड लॉस जो भी होगी वो आपको शो करता रहेगा। अब यहाँ से आप चाहो तो दूसरी प्रीमियम भी बाई कर सकते हो और भी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। तो अब बात करते हैं अगर आपको अपने पोजीशन से एग्जिट करना है तो कैसे करोगे। सिंपली अपने पोजीशन पर क्लिक करो एंड उसके बाद आपके सामने ये आएगा, एग्जिट पर क्लिक कर दो। अब देखो यहाँ पर आपको दिखेगा, आप यहाँ से सेल कर सकते हो। अपनी क्वांटिटी सेलेक्ट कर लो, आपको मार्केट प्राइस पर बेचना है या लिमिट पर आप वो डिसाइड कर लो। मार्केट प्राइस आपको ऊपर दिख रहा है।
और अगर आपको लिमिट पर बेचना है तो लिमिट सेलेक्ट करके अपनी जो भी प्राइस पर बेचना है वो सेलेक्ट करो, जैसे मैं 107 कर रहा हूँ, और सेल पर क्लिक कर दो। अब आपका ऑर्डर प्लेस हो चुका है। डैशबोर्ड में आप क्लियरली देख सकते हो ओपन ऑर्डर में मेरा ऑर्डर प्लेस हो चुका है। जैसे ही मार्केट प्राइस 107 रुपीज़ पर आएगी, यहाँ पर मेरा जो भी प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो बुक हो जाएगा ऑटोमेटिकली। क्योंकि मैंने 107 का टारगेट रखा है तो ये बहुत ज़्यादा नहीं है, तो ये बहुत ही जल्दी से हिट होने वाला है। ज़्यादा टारगेट मैंने नहीं रखा क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लगता उसमें, मुझे वेट करना पड़ता। तो आप देखो, अगर आप ग्राफ देखोगे 17,050 की, तो ये धीरे धीरे इंक्रीज़ हो रहा है क्योंकि निफ्टी फिफ्टी अब ऊपर जा रहा है। स्टार्टिंग डे में ये टू परसेंट से भी ज़्यादा नीचे गिर चुका था। तो अभी इसकी मार्केट प्राइस 105, ओके, तो मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है। देखो ऊपर नोटिफिकेशन आ गया है कि आपकी ऑर्डर सेल हो चुकी है। तो चलिए आप डैशबोर्ड पर जाकर देखते हैं। यहाँ पर देखो मेरा ऑर्डर प्लेस हो चुका है एंड यहाँ नाइन्टी टू रुपीज़ का प्रॉफिट शो हो रहा है। तो अभी प्राइस 106 शो हो रही है, लेकिन वहाँ 107 गया होगा एंड मेरा प्राइस एग्जीक्यूट हो गया। तो आप ऐसे लिमिट ऑर्डर लगा सकते हो, मार्केट ऑर्डर भी लगा सकते हो। तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आप कैसे groww app में options trading कर सकते हो। अगर आपको इस वीडियो में थोड़ी भी कंफ्यूजन है तो आप एक प्लेलिस्ट चेकआउट कर सकते हो, Live Trading एनालिसिस। उसमें मैंने बहुत सारे ट्रेड लिए हैं, एक्सप्लेन किया है आपको कहाँ पर एंट्री करनी चाहिए, कैसे एग्जिट करनी चाहिए। आप डिस्क्रिप्शन को चेक कर लेना, उसमें मैं वीडियोस एंड प्लेलिस्ट के लिंक दे दूँगा, दो वीडियोज़ के लिंक दे दूँगा। एक में मैंने सिर्फ चार हज़ार से कैसे प्रॉफिट बुक किया था बहुत कम अमाउंट से, वो है। एंड दूसरा और एक वीडियो है जिसमें मैंने पाँच मिनट से भी कम में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से भी एबव प्रॉफिट बुक किया था। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर आपको Sharemarket से रिलेटेड बहुत सारे यूज़फुल वीडियोस मिलते हैं एंड मिलते रहेंगे। सो आज इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a good day.